पर्यावरण में जिस तरीके से पॉलीथीन के उपयोग से पोल्यूशन जो बढ़ता जा रहा है, अब उसको लेकर जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने एक बड़ा फैसला लिया है। अब ये फैसला लिया है कि 120 माइक्रोन से पतले पॉलीथीन के प्रयोग पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया और ये प्रतिबंध 1 मार्च से शुरू होगा। इसकी जानकारी जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा दी गई है कि हाल ही में एक मीटिंग हुई और ये मीटिंग मेयर जम्मू के अध्यक्षता में हुई, जिसमें ये फैसला लिया गया कि जिस तरह से पूरे जम्मू में लगातार पॉलीथीन का जो प्रचलन है बढ़ता जा रहा है और जिसकी वजह से पोल्यूशन जो है लगातार बढ़ता जा रहा है इस पॉलीथीन की वजह से, और इन्वायरमेंट को इससे कई तरह के जो है नुकसान भी हो रहे हैं। उसी को लेकर अब ये फैसला लिया गया है कि 120 माइक्रोन से पतले पॉलीथीन के प्रयोग पर पूरी तरह से अब प्रतिबंध होगा 1 मार्च से, और इसके लिए एक अवेयरनेस कैंपेन भी चलाया जाएगा पूरे शहर में, ताकि आम लोगों को इसके बारे में जानकारी दी जाए कि वो 120 माइक्रोन से पतले पॉलीथीन का प्रयोग ना करें और हो सके तो पॉलीथीन का प्रयोग पूरी तरह से जो है बंद करें। उसकी जगह जो ऑल्टरनेटिव तरीके हैं, कपड़े के जो बैग होते हैं, उनका प्रयोग किया करें। इसको लेकर एक अवेयरनेस कैंपेन भी शुरू होगी। और ये भी बताया गया कि इसमें जो भी ऑफेंडर्स होंगे, जो इसका उल्लंघन करते हुए पाए जाएंगे दुकानदार, उनको 5000 रुपये का जुर्माना होगा और जो आम जनता अगर इसका उल्लंघन करते हुए पाई जाएगी, उसको 500 रुपये का जुर्माना भी लगाया जाएगा। 120 माइक्रोन से का जो पॉलीथीन होता है वो एक कपड़े के बैग की मोटाई जितना होता है, जिससे ये कहा जाता है कि बायोडिग्रेडेबल भी आसानी से होता है, क्योंकि जितना पतला ये पॉलीथीन होता है उसकी उतना ही बायोडिग्रेडेबल वो कम होता है, जिसकी वजह से पोल्यूशन लगातार बढ़ता है और कई कई सालों तक वो बिल्कुल भी सड़ता नहीं है। ये इस कारण से ये एक फैसला लिया गया है कि कम से कम जो है आम जो प्रदूषण है वो कम से कम फैले। इससे पहले 70 माइक्रोन के पॉलीथीन पर प्रतिबंध था कि इससे कम के पतले पॉलीथीन पर प्रयोग करने पर पूरी तरह से प्रतिबंध था। इसको लेकर मेयर ने भी जो कंसर्न्ड अफसर हैं जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के, उनको डायरेक्शंस दी हैं कि इसकी पूरी इम्प्लीमेंटेशंस के लिए वो हर संभव कोशिश करें। पिछली जनरल हाउस मीटिंग में भी कॉरपोरेटर्स ने शपथ ली थी कि वो अपने यहाँ किसी तरह से भी जो है पॉलीथीन का प्रयोग बिल्कुल नहीं करेंगे और अगर वो प्रयोग करते हुए पाए गए तो 10,000 रुपये का उनको जुर्माना लगाया जाएगा, जिसके लिए सब कॉरपोरेटर्स ने इस पर सहमति भी जाहिर की थी। और अब ये बताया जा रहा है कि ऑटो द्वारा उसमें स्पीकर लगाया जाएगा और पूरे जम्मू शहर में इसकी अवेयरनेस के लिए लोगों को जानकारी देने के लिए पूरी कोशिश की जाएगी कि आम लोगों तक ये बात पहुंचे कि पोल्यूशन को कम से कम करने के लिए, कि पॉलीथीन का प्रयोग कम से कम करने के लिए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अवेयर किया जाए, उनको जागरूक किया जाए और 120 माइक्रोन से कम के पॉलीथीन का प्रयोग ना करें, इसके लिए भी जानकारी दी जाएगी। इसको और इफेक्टिव बनाने के लिए मेयर ने इसके लिए रिवार्ड की भी घोषणा की है और ये बताया है कि जो सुपरवाइजर अपनी वार्ड में सबसे पहले इस बैन को लागू करवाएगा पूरी तरह से, उसको पाँच हजार रुपये का रिवार्ड दिया जाएगा और जो दूसरे नंबर पर रहेंगे उसको तीन हजार रुपये का रिवार्ड होगा और जो तीसरे स्थान पर होंगे उसको दो हजार रुपये का जो है रिवार्ड दिया जाएगा। और साथ ही साथ पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को भी ये निर्देश दिए हैं कि वो भी अपनी तरफ से इस पूरी इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोशिश करे और अवेयरनेस फैलाए और अगर ज़रूरत पड़े तो पुलिस की भी मदद ली जाए इस बैन को इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए। ये भी कुछ बातें जो हैं उसमें से निकल कर आई और ये भी बताया गया कि जिस दुकानदार जो है बार बार जो इस उल्लंघन इसका करेगा उसका जुर्माना जो है उसे डबल कर दिया जाए ताकि दूसरों को भी इसकी सीख मिले और ये पॉलीथीन का प्रयोग कम से कम किया जा सके। इस तरह से कुछ ये फैसले लिए गए हैं जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा कि जिस तरीके से लगातार इन्वायरमेंट में पॉलीथीन बैग की वजह से पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, इसका प्रयोग बढ़ता जा रहा है, उसी को लेकर एक ये बड़ा फैसला लिया गया कि 120 माइक्रोन से कम पतले पॉलीथीन पर पूरी तरह से एक मार्च से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा।